प्रतिदिन एक रुपया वाली जो अनूठी स्कीम थी ना, इसको लोग जो है ना तीन सौ पैंसठ वाली योजना के नाम से पुकारने लगे, तीन सौ पैंसठ वाली योजना समझे कि नहीं। तो वैसे ही जो है ना ये कूपन वाली योजना भी जो है ना आपकी बार से जो है ना एक चर्चित हो जाएगी, एक बात।
क्यों ना बेटियों को एक कूपन दिया जाए, एक निश्चित राशि का कूपन दिया जाए और उस कूपन के माध्यम से वो अपने साल में जितनी भी उसकी जो ज़रूरत है, अध्ययन से जुड़ी हुई उसकी जो भी ज़रूरतें हैं वो अपनी पूरी कर सके।
दूसरी
इसके लिए इस बार कूपन सिस्टम रखा गया है। वो एक तरीके से आप कह सकते हो कि वो इस संस्था का एक एटीएम कार्ड होगा जिसको वो पूरे वर्ष खर्च कर सकती है। उसकी वैलिडिटी एक साल रखी गई है।
दुनीरा, स्वाद के साथ सेहत भी। दुनीरा लाया है toned milk, standard milk, double toned milk. इसके साथ ही दुनीरा आपके लिए लाया है छाछ, दही, पनीर व छेना और मावा से बनी मिठाइयाँ। अभी ऑर्डर करें nine zero two four nine five nine five three zero और पाइए फ्री होम डिलीवरी।
पहले तो मैं आपसे ये जानकारी लेना चाहूँगा कि तब करीब 2007 की बात है, जब एक दिन एक रुपये ऐसी योजनाएँ, योजना तो नहीं कह सकते, मान मान के चलो कि भविष्य के लिए वो संचित स्थिति है वो रखी, गाँव के जिनको ज़रूरत है वास्तव में उनको वो मिलनी भी चाहिए। तो कैसा ये शुरुआत थी 2007 की बात है, शायद हम तो बहुत छोटे होंगे, थोड़ा सा वो शुरुआती समय की बात बताइए थोड़ी सी। आज सत्रहवां सम्मेलन आप कुछ समय में आयोजित हो रहा है।
हाँ, ये गुड्ढा गौड़ जी की बात है। वहाँ पे बावलिया बालाजी का स्थान है, तो भागवत कथा हो रही थी और वहाँ पे रेवासा के संत राघवाचार्य जी आए हुए थे।
हम्म।
तो उनका प्रवचन हो रहा था, तो मैं और ये सुरेंद्र जी पारिक, हमारे गांव में जो प्रिंसिपल हैं, पीछे खड़े थे हम लोग बाग। तो राघवाचार्य जी ने बताया कि जो रेवासा में गौशाला है उसकी तीस हज़ार महिलाएं सदस्य बनी हुई हैं और एक महिला एक दिन का एक रुपया देती है। इस प्रकार से गौशाला में प्रतिदिन तीस हज़ार रुपये आते हैं। तो उन तीस हज़ार रुपयों से बोले हमारी गौशाला तो सुचारू रूप से चलती है, हम दूसरी गौशालाओं को भी सहयोग करते हैं। ये बात हमने सुनी और हमारे जाने के वो दिमाग में बैठ गई। ये भी गुड्डा में पोस्टेड थे, हम दोनों साथ ही जो है <clears throat> गांव अप डाउन करते थे। तो रास्ते में हम दोनों ने कहा, यार सुरेंद्र जी ये तो जोरदार बात है, छोटा छोटा करके कितना बड़ा हो जाता है। मैंने कहा इस विचार से अपन भी कुछ शुरुआत करते हैं, अपन दो से ही शुरुआत करते हैं, एक एक रुपया बचाते हैं। तो मैंने कहा और भी नहीं तो मैंने कहा अगर दो भी होंगे तो तीन सौ पैंसठ आपके एक साल में, तीन सौ पैंसठ मेरे, तो सात सौ तीस रुपये की हम किसी की मदद करेंगे। ये कह करके फिर दूसरे दिन जो है मैंने अपने स्कूल में एक रजिस्टर डाला और उसमें कुछ लाइनें खींची और दो नाम लिखे। मैंने अपना नाम लिखा और सुरेंद्र जी का नाम लिखा। फिर शाम को हमारे गांव में बाज़ार में आ, हमारी मित्र मंडली का मनोज है जिसका पीसीओ था एस टी डी तो हम लोग शाम को इकट्ठा होते थे। वो रजिस्टर वहाँ ला के रखा और उसको कहा कि भाई इस प्रकार से हमारे मन में विचार है और हम दो तो बन गए और आगे जो है हम शाम को लोगों को अपने मित्र मंडली को जोड़ेंगे। ऐसे करते करते 2007 में करीब पिचहत्तर सदस्य बन गए, लगभग वो पिचहत्तर चौहत्तर इसमें हमारा जो पम्पलेट है उसमें सारी डिटेल है। और फिर हमने तय किया कि किस प्रकार से करें और जो आ, मदद करने का स्वरूप क्या हो और कार्यक्रम किस प्रकार का हो। तो उसमें हम लोगों ने विचार किया कि भी एक तो अक्सर कोई भी संस्थाएं वगैरह होती हैं उनमें अगर राजनीति आ जाती है तो वो रिश्ता वो जो संस्थाएं हैं वो ज़्यादा लंबी नहीं चलती हैं, नंबर एक बात है। नंबर दो बात यह है कि यदि औपचारिकताएं ज़्यादा होती है किसी संस्था में, उसका रजिस्ट्रेशन उसका ये हिसाब रखो तो वो संस्थाएं भी ज़्यादा नहीं चलती हैं। तो उसमें हमने दो जो है ना ये बेस रखे। तो एक तो हमने क्या है कि, कि भाई किसी संत महात्मा को ही हम बुलाएंगे हमेशा, उनके हाथों से जो है लोगों की मदद कराएंगे। दूसरा क्या है कि हमने कोई संस्था का रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया, न कोई उसका अध्यक्ष उपाध्यक्ष वगैरह कोई ऐसा कुछ नहीं है। हम जो दस पंद्रह मित्र मंडली है उनकी एक कोर कमेटी के नाम से हम बात करते हैं, कोर कमेटी। तो वो लोग जो है मिलकर के फैसला लेते हैं और ऐसे करते करते और फिर जो है ये जो संस्था है उसके सदस्यों की संख्या लगभग आज सात सात सौ तक के करीब पहुंच चुकी है। तो उसके बाद में जो दूसरा था कि मदद किन की करें, क्राइटेरिया क्या हो, क्राइटेरिया क्या हो, तो वो उसमें जैसे कि अपना जो हमारा पम्पलेट है उसमें पहली एक दो लाइन में दिया हुआ है, जैसे मान लो कि विकलांग है, अनाथ की श्रेणी में है, विधवा महिलाएं हैं, परित्यक्ता हैं, और इसके अलावा कुछ ऐसे भी व्यक्ति हैं जिनके सब कुछ हैं लेकिन वो उपेक्षित उपेक्षित की श्रेणी में आते हैं, जिनकी तरफ किसी का ध्यान नहीं है। इसके अलावा जैसे मान लो जो भी ज़रूरतमंद किसी श्रेणी में ये ज़रूरतमंद है, किसी ने हमें इसको रिकमेंड किया तो हमने ले लिया। तो लगभग लगभग जो है ना कि हमारे गांव में जब हमने सब लोगों ने विचार करके, सभी लोगों ने, और जिसका अपना जानकार पड़ोस में, अपने जाति में, समाज में दस पंद्रह लोग जो थे सभी समाज के सभी जातियों के, तो उन्होंने आस पड़ोस में अपने मोहल्ले में अपनी जाति में समाज वो सारे नाम दिए, तो वो नाम बिल्कुल छट करके आए। यानी हम जो है लोगों से ये कहते थे कि आपको ऐसा नाम बताओ जिसकी ये संस्था मदद करे, तो वो लोग जो नाम बताते तो वो ऑलरेडी उसमें होता था, मतलब इस प्रकार से वो सूची बन गई। फिर हमने जैसे पहला कार्यक्रम किया और वो शायद मजाऊ कालिका धाम के महाराज थे, उनको बुला करके कंबल वितरण किया।
ऐसे करते करते फिर क्या है कि हम जो है कि भाई ये था कि भाई हमेशा उनको अलग प्रकार के सामान दे करके, सामान ही देते थे उनको, सामान दे करके और उनकी मदद करते आ रहे थे।
एक व्यक्ति के लिए तो एक रुपया था, लेकिन जिसकी मदद हो रही है कहीं ना कहीं उसके लिए वो बड़ी राशि हो गई। या वो राशि के रूप में आपने जैसे कंबल वितरण किया, अलग अलग आपके प्रकार के माध्यम से हर वर्ष की बात अगर बात करें तो अभी तक लगभग बाईस लाख रुपए खर्च हो चुके हैं। दूसरी अगर बात करें तो इस संस्था ने जो आपने जो बनाई उसको राजनीति से परे रखा, किसी प्रकार का पद नहीं रखा और जितने भी लोगों को शामिल किया शायद वो सभी इसके अध्यक्ष ही थे।
जी जी, वो बिल्कुल बराबर के हकदार थे। अब जैसे बहुत बार ऐसा हुआ था, बहुत सारी जैसे यादें हैं 2007 से लेकर आज तक। जैसे मैं अब एजुकेशन डिपार्टमेंट से रिटायर हुआ व्याख्याता से, और मेरी उम्र इकसठ साल हो गई है, हमारे साथ छोटी उम्र के भी बच्चे हैं। तो कई बार जैसे कि हमारी चर्चा होती थी कि इस साल हम किस प्रकार से मदद करें, है ना। तो जैसे मैं कोई प्रस्ताव रखता था तो तीन साल तक उन लोगों ने <laughs> मेरा प्रस्ताव माना नहीं, समझे कि नहीं। यानी मैं कहता था कि उनको जो है अब की बार जो ये सोड़िया दिया जाए गद्दा, समझेगा नहीं। तो वो ये कह करके नहीं नहीं इसकी क्या जरूरत है ऐसे करके, और तीन साल तक जो नहीं मेरी बात भी जो है, लेकिन वो कहने का मतलब ये है कि हमारा कोई भी मेंबर अपने विचार रखता था, उसके विचार जो है वो मान्य होते थे। ये, ये इसमें खास बात थी। दूसरी ये कि आ, मैं आपको बताऊं कि ऐसे उदाहरण मिलेंगे इसमें कि जो लाभार्थी की श्रेणी में आते थे, ज़रूरतमंद की मदद श्रेणी में आते थे, वही लोग कुछ समय बाद में देने वालों में उनके नाम आ गया। और यही हमारी संस्था का मेन उद्देश्य था कि हमारे आसपास ऐसे लोग जिनको ज़रूरत है, सहायता की ज़रूरत है, किसी भी वजह से ऊपर वाले की या कैसे भी करके और वो पीछे छूट गए हैं या उनको कोई ज़रूरत की मदद है, तो हम जो उनके आसपास में रहते हैं, बस्ती में है, उनके रहते हैं, तो हमारा जैसे कि थोड़ा उत्तरदायित्व तो हम उनके बारे में सोचें, है ना। हो सकता है समय बदलता है, और ऐसा हुआ। उनमें से कई लोग जो हैं वो उनका यह है कि साहब अब जो है हम लेने वालों में नहीं, हमारा देने वालों में नाम लिखिए, हम भी एक दिन का एक रुपया देंगे। हाँ
बहुत सी संस्थाएं बनती हैं, लेकिन कुछ समय बाद राजनीतिक कारणों की बात करें या हस्तक्षेप की बात करें तो बिगड़ जाती है। ज़्यादातर कारणों की बात करें तो बड़े प्रोग्रामों के आयोजन के लिए एक बड़ी राशि की ज़रूरत होती है। ज़्यादातर ग्रुप या संस्थाएं हैं एक बड़ी राशि का इंतजाम करने के लिए उसमें राजनीतिक हस्तक्षेप को लेकर आते हैं। जैसे किसी नेता को उस बुलाकर प्रोग्राम करते हैं ताकि उसे उसे अच्छी राशि मिल जाए, लेकिन इन्होंने एक कार्यक्रम किया, आज लगभग सत्रह साल से लगातार सत्रहवां वार्षिक सम्मेलन होने जा रहा है। लगातार एक से बढ़कर एक पूजनीय संत और महात्मा है वो लगातार यहाँ आते गए। आज शायद यही कारण रहा होगा कि इस धरती पर जब भी आए लगातार इसका विकास होता रहा है, ये बढ़ता रहा, राजनीति से हटकर इसको चलाया गया।
बिल्कुल बिल्कुल। मैं बताऊं आपको, ये जो संस्था है इसकी जो मूल भाव है, ये कोई ऐसा नहीं है कि एक एक रुपया हमने इस किसी से इकट्ठा किया मदद की, ये एक भाव है। एक रुपए का मतलब आ, जैसे आप सभी लोगों में जो है ना व्यसन होते हैं, है ना, आ, बड़े बड़े व्यसनों की तो बात छोड़िए, लेकिन सिगरेट, बीड़ी, गुटखा, तंबाकू, ये वो और ये जैसे मान लो बहुत सारे व्यसन होते हैं, चाय तो सब पीते हैं। हम ये कहते हैं कि एक रुपया भी आप अपने पास से मत दीजिए आप। आप एक रुपये की बुराई छोड़िए। एक चाय जो होती है ना अपने डिस्पोजेबल कप में हम अब पीते हैं, वो दस रुपये की आती है, तो दस घूंट भी नहीं होती है उसके अंदर।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
आपको एक दिन में एक चाय की घूंट कम करने की ज़रूरत है, बस वही दीजिए आप, उसी से इतना बड़ा काम हो जाता है। एक बात तो है। दूसरी बात ये मैं आपको बताऊं कि ये जो थीम है, मेरा संकल्प अपनों की सेवार्थ प्रतिदिन एक व्यक्ति एक रुपया, यही थीम यदि मैं आपको ये कह रहा हूँ, बार बार विचार आता है कि अगर केंद्र में अगर मोदी जी पूरे देश से आह्वान कर दें कि मुझे अब हमें अपने भारत की चारों तरफ सीमाओं पे चीन की दीवार की तरह से दीवार बनानी है, मुझे मेरे प्रत्येक भारतीय से एक दिन का एक रुपया चाहिए।
एक रुपया।
140 करोड़ लोग हैं, आधे भी देंगे तो रोज़ 70 करोड़ रुपए आएंगे।
सही बात।
देर सवेर पूरा भारत जो है ना वो उसकी जो सीमा है वो एक मजबूत दीवार या फेंसिंग से हो जाए कि नहीं हो जाए, मेरे को बताइए आप इस भाव से।
एक व्यक्ति के लिए तो वो एक रुपया महंगा नहीं पड़ेगा, लेकिन वो एक राशि इकट्ठी होकर एक बड़ा काम कर जाएगी।
हाँ हाँ बिल्कुल। और इसका जो है ना, मैं ऐसी बात नहीं कह रहा हूँ, इसका उदाहरण आप हमारी इस गौशाला में देख सकते हो आप। आपको बहुत सारी योजनाएं जो है ना वो इसी थीम पर मिलेंगी। हमारा एक जो है ना कि गोग्रास सेवारथ चलता है सुबह सुबह, उसमें बाकायदा यही है, मेरा संकल्प गौ माता के लिए प्रतिदिन एक रोटी, हाँ एक रोटी एक रुपया, है ना।
एक सुबह की एक रोटी सुबह। बिल्कुल।
और उसमें क्या है, एक दान पात्र लगा हुआ है, तो महिलाएं रोटी भी डालती हैं और एक रुपया भी डालती हैं। तो उस दान पात्र में जो पैसा आता है रोज, उससे जो रिक्शा वाला ड्राइवर है ना उसकी उसका वेतन निकल जाता है।
सैलरी निकल जाती
और लगभग दो क्विंटल के करीब जो रोटियां रोज गौ माता के लिए आती हैं। इसके अलावा आप यहाँ देख रहे हो जैसे ये पेड़ लगे हुए हैं, ये भी इसी थीम पर है। मैं ग्यारह सौ रुपये का आप दीजिए तो आपको पेड़ भी लगेगा उसमें और जाल भी लगेगा उसमें और आपकी नेम प्लेट भी लगेगी, ड्रिप सिस्टम भी लगेगा।
देखभाल की ज़िम्मेदारी भी।
देखभाल की जिम्मेवारी है। साढ़े तीन सौ पेड़ लगे इसी थीम से। इसी थीम से अभी मिट्टी की जो है ना हज़ार से ज़्यादा ट्राली डल गई है। हमने अभी जो है ना उसको लॉन्च किया था कि एक ट्राली दो सौ रुपये और जो है ना लोगों के जो है ना कि वो लाइन लगी है यहाँ पे ट्राली में। अच्छा, इसी थीम पे हमने जो है ना छोटी दीपावली पे दीपोत्सव का कार्यक्रम किया था कि एक दीपक पाँच रुपये। हमने इक्यावन सौ दीपक जलाने का टारगेट रखा था, हमारे पास हज़ार दीपकों के पैसे आ गए पाँच पाँच रुपए के हिसाब से। किसी ने दो दीपक के दस रुपये दिए, किसी ने इस प्रकार से। तो ये थीम कितना बड़ा रूप ले सकती है।
बिल्कुल।
दूसरी बात, इस थीम की वजह से जुड़ने वाले किसी भी अभियान में जुड़ने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। फिर जो बड़े भामाशाह होते हैं ना, जैसे मान लो हमारे श्याम जी हैं, सोंथलिया जी, सेठ जी आपके पड़ोस में बैठे हुए हैं, जैसे आपके, तो अब आप इनका यहाँ देखोगे, पास की गौशाला में देखो, बहुत सारा जो है ना इन इनके द्वारा जो है ना पैसा और दान में जो दिया हुआ और उनके जो बड़े बड़े मंदिर, गेट और शेड गौशाला में जो है अनगिनत गाँव में भी देखोगे हाँ तो ये जो ये जो ऐसे भामाशाह है वो तो हमारी अंगुलियों पर है।
देने का भाव हो तो नहीं देख
एक दो ऐसे गिनोगे आप। लेकिन ये लोग भी क्या है कि जब जैसे गाँव के बहुत सारे लोगों का उत्साह देख करके, इस गौशाला में देख करके फिर ये ये लोग भी जो है ना यहाँ आके जुड़ते हैं। तो ये जो थीम है वो वहाँ भी काम करती है बड़े बड़े भामाशाहों को जोड़ने का काम भी करती है।
बिल्कुल आपसे दोबारा चर्चा कर रहे हैं। गुरु जी पारिक जी हमारे साथ मौजूद है। पारिक जी से भी चर्चाएँ करते हैं जो वर्तमान समय में यहाँ के जाखल के और आसपास के बच्चे और बच्चियों को है एक एजुकेशन के रूप में शिक्षित है वो कर रहे हैं। जी शुरुआती समय की बात है जब आपने एक महाराज जी के प्रवचन सुना शायद वो ग्रहण कर लिया और आज इतना बड़ा है वट वृक्ष आपने बना दिया है लगातार बढ़ता भी जा रहा है लोग इसको सींचते भी जा रहे हैं लोग जुड़ते भी जा रहे हैं तो कैसे शुरुआती समय से कैसे आपके दिमाग में आ गए ऐसा अपने को भी करना चाहिए?
हाँ देखिए आदरणीय जगदीश सिंह जी ने आपको इस संस्था के बारे में बड़े विस्तार से आपको बताया है कि गुडागोड़ जी में हम बैठे हुए थे, वहाँ पर राघवाचार्य जी ने जो प्रवचन दिया था उसमें से एक अमृत का कण हम लोगों ने ग्रहण किया और उसके आधार पर ही बस इस संस्था का हम लोगों ने भी गांव में इसका निर्माण किया। फिर खूब सारे हमारे जो साथी थे वो इससे जुड़ते चले गए और आज वो एक छोटा सा जो वटवृक्ष था, एक छोटा सा जो बीज था, वो आज एक वटवृक्ष का रूप ले चुका है। लगभग 700 के लगभग इसमें सदस्य हैं, वो जुड़ चुके हैं। मेरा संकल्प कोई लेने देने का सा कोई काम नहीं है। ये तो एक भाव और एक भाव है, एक विचारधारा है, एक परिवर्तन, समाज में कैसे परिवर्तन हो, सहयोग की भावना भी हो, ए, कुछ देने की भावना भी हो और समाज के अंतिम पायदान पर जो लोग बैठे हुए हैं उन लोगों तक हम कैसे पहुँचे। हमारी संस्था का एक थीम ये भी है कि समाज के अंतिम पायदान पर जो लोग हैं उन लोगों को भी हम ढूंढ करके और उनको बुलाते हैं और उनकी सहायता करते हैं। अच्छा, हमारी जो सहायता है वो कई रूपों में होती है। जैसे शुरू में हमने रजाई का वितरण किया, जो बर्तन थे वो बांटे, स्कूल की जो बच्चियां हैं उनको स्टेशनरी की सामग्री दी, बच्चियों को स्वेटर वगैरह दिए, नगद राशि भी हम लोगों ने दी। और इस प्रकार से जैसे जैसे आवश्यकता हुई और हमारी जो मीटिंग होती थी उस मीटिंग में जो हमारे सदस्यों की जो राय होती थी और उसके अनुसार एक एक व्यक्ति पर विचार करके हम अ, अ, जो पात्र होता है उसी के पास हमारी सामग्री पहुँचे।
जब वचन शुरू कर महाराज के वचन आपने सुने, इससे प्रभावित होकर आपने सुना, क्या लग रहा था कि शुरू में समय कि ऐसा ये वटवृक्ष आगे जाकर बनेगा? लोग आज बात करें तो 600 से अधिक लोग जुड़े हैं इसमें, सहयोग भी कर रहे हैं और शायद वो बात होगी कि जिसको जिसकी ज़रूरत है वो उस तक पहुँच पा रही है चीज़।
देखो बिल्कुल ऐसा तो जब अपन कोई भी काम शुरू करते हैं तो हम लोगों ने सबसे पहले यही सोचा था कि भाई हम सकारात्मक भाव से चलेंगे और अगर हम सही रास्ते पर चलेंगे, सही लोगों तक हमारी सहायता पहुंचेगी तो निश्चित रूप से लोग हैं वो हमसे जुड़ेंगे। और धीरे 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 जब प्रारंभ में लगभग सत्तर या चौहत्तर के लगभग हमारे जो मेंबर्स थे, जब लोगों को पता चला कि भाई गांव में इस प्रकार की संस्था है और वो लोगों की सहायता करती है, तो धीरे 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 लोगों का जुड़ाव होता चला गया। और आज तो हम लोगों को भी विश्वास नहीं होता है कि हमारी संस्था है वो इतना बड़ा आकार ले चुकी है। अब आप ये देखिए, इस बार का जो कार्यक्रम है वो बेटियों को समर्पित है, बेटियों को समर्पित।
सत्रहवां वार्षिक सम्मेलन आयोजित।
हाँ, ये सत्रहवां वार्षिक जो सम्मेलन है वो बेटियों को समर्पित है। और हमारी संस्था से हमारे गांव के यूएस से प्रवासी डॉक्टर दुष्यंत जी शेखावत, उन्होंने बेटियों पर जितना भी खर्च होगा, लगभग ढाई लाख से कुछ अधिक ही होगा, उन्होंने ढाई लाख रुपए वहन करने का निर्णय लिया। और हम लोगों को, हमारे जो इस संस्था के सम्मानित सदस्य हैं आदरणीय जगदीश सिंह जी, दूरभाष पर बात करके और उन्होंने कहा कि भाई इस बार का जो खर्चा है वो मैं वहन करूँगा।
महाराज जी टोकना चाहूँगा, क्या मानते हैं विदेश जाकर जरूर बस गए लेकिन जन्मभूमि को नहीं भूले आज भी। अच्छा, कितने बड़े मैं कहता हूँ कि बड़े साइंटिस्ट हैं, विदेश भी बसे हुए हैं, वे वहीं रहते हैं, लेकिन जब जन्मभूमि की बात आती है, जो करनों की बात आती है कि मुझे गांव के लिए आज भी जहाँ मैं जन्मा हूँ या जहाँ मैंने करना है मुझे, लेकिन वो सहयोग यहीं भेज रहे हैं आज भी।
देखिए, ये तो हमारे संस्कार हैं। जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। जब भगवान राम ने लंका को जीत लिया था तब लक्ष्मण जी ने ये कहा था कि भैया ये जो लंका है वो तो सोने की है, अपन यहीं रहेंगे। तब भगवान राम ने ये कहा था नहीं कि भाई जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, जननी जन्मभूमि है वो कैसी भी हो, वह इस सोने की लंका से बहुत श्रेष्ठ है। और उन्होंने फिर लक्ष्मण जी ने भी जो उनके दिमाग में जो बात आई थी वह पूरी तरह से उन्होंने अपने दिमाग से उस बात को निकाल दिया और फिर अयोध्या की ओर प्रस्थान किया। तो हमारे जितने भी प्रवासी हैं ये तो हमारे संस्कार हैं और विशेष रूप से राजस्थानियों के तो ये जैसे सेठ साहब श्याम सुंदर जी बैठे थे, ये बम्बई छोड़ करके यहाँ गांव में आते हैं और गांव में इतने सारे काम इन इन्होंने अपने हाथों से किए हैं। कमाते वहाँ हैं, खर्च यहाँ करते हैं।
है ना? तो ये तो हमारे संस्कारों में है कि भाई।
बिल्कुल। इसी जाखल की गौशाला के अंदर सत्रहवा वार्षिक सम्मेलन आयोजित हो रहा है। खासतौर बात करें तीन सौ से साढ़े तीन सौ से ज़्यादा गाँव की बच्चियाँ हैं वो उनको एक सहयोग के रूप में राशि है वो दी जा रही है। कूपन योजना में थोड़ी सी शुरुआत इनसे कर लेता हूँ।
अगर लिस्ट
देखिए तो बहुत लंबी है, 2007 से इतने वर्ष हुए हैं, लगातार प्रोग्राम भी होते जा रहे हैं, सहायता भी लगातार की जा रही है, राशि भी लगातार बढ़ती जा रही है। अब तो कैसे शुरुआती समय में शायद जुड़े थे, आज बात करें तो 20 लाख से अधिक की राशि वो अपने बच्चियों पे, बच्चों पे जिनको वास्तव में जरूरत है उन पे खर्च कर दी है।
हाँ जी, ये एक सपना सा लगता है कि इतना लंबा सफ़र हम तय कर चुके हैं, लेकिन इसमें एक ख़ास बात मैं आपको ये बताता हूँ कि जब 2007 में इस संस्था की शुरुआत हुई थी, तब मैं भी एक विद्यार्थी था और मैं भी इस संस्था का शुरुआती सदस्य हूँ। जब मैं बारहवीं कक्षा में पढ़ता था और मेरी गुल्लक से मैं बचत करके तीन सौ पैंसठ रुपये जमा करवाता था। और इस तरीके से मेरे और भी अन्य साथी हैं जो उस वक्त विद्यार्थी जीवन में थे, आज वो जॉब लग गए हैं, अच्छी जॉब लग गए हैं। अब वो ही नहीं, उनके पूरे घर के सदस्य भी इस संस्था से जुड़े हुए हैं। और ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो हमारे पहले लाभार्थी थे, उन्होंने पहले इस संस्था से मतलब सहायता ली है। अब वो ये मानते हैं कि हमारा मतलब जो समय है वो अच्छा चल रहा है, आर्थिक स्थिति सुदृढ़ हो गई है, तो वो अब क्या है कि लाभार्थी ना होकर हमारे सदस्य की सूची में जुड़ गए हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अब लेने वालों की सूची में नहीं है, वो देने वालों की सूची में है।
जैसे कैसे लोग जुड़ते गए, कैसे आपने जिनको सहायता करनी है उनको कैसे चूज किया कि मुझे इसकी सहायता करनी चाहिए, संस्था को इसकी सहायता करनी चाहिए, लोग कैसे तो जुड़े और कैसे उनकी सहायता, थोड़ा सा उसके बारे में बताइए।
देखो, हम लोगों का ये मानना था कि भाई संस्था है वो सहायता जो करे वो अंतिम व्यक्ति तक पहुंचे, जिसको जरूरत है उस तक पहुंचे। भले ही दो आदमी ऐसे हमें उनको सहायता दे दें जिनको जरूरत कम है, लेकिन ऐसे व्यक्ति नहीं छूटने चाहिए जिनको जरूरत ज़्यादा है। तो इसलिए हमने क्या है कि हमेशा जब भी हमें ये कार्यक्रम करते हैं तो सर्वे करवाते हैं और सर्वे में अब आर्थिक स्थिति किसी की कमज़ोर है उसका कोई निश्चित पैमाना तो है नहीं, लेकिन हम ये मानते हैं कि भाई इस दायरे में आने वाला व्यक्ति कोई भी ऐसा नहीं हो जिसको ज़रूरत थी वो छूट गया। तो हमेशा इस बात का हम ध्यान रखते हैं कि कोई भी ज़रूरतमंद व्यक्ति नहीं छूटे।
आप सत्रहवां सम्मेलन आयोजित कर रहे हैं, तीन सौ से साढ़े तीन सौ से अधिक बच्चों को आप यहाँ बुला भी रहे हैं, गांव के भी लोग मौजूद लोग आ रहे हैं, कहीं ना कहीं जो सदस्य जुड़े हुए हैं वो भी यहाँ पहुँच रहे हैं, तो थोड़ा सा उस कार्यक्रम के बारे में भी बताइए।
अभी जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं ये इकतीस दिसंबर को कर रहे हैं और वैसे भी मेरा संकल्प का जो वार्षिक सेवा समारोह होता है वो साल के अंत में ही हम आयोजित करते हैं। हम ये मानते हैं कि एक जनवरी से लेकर तीन सौ पैंसठ दिन तक हमारा जो एक रुपये की राशि है वो जमा करते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन के तीन सौ पैंसठ रुपये हो जाते हैं। और फिर जो शीतकालीन अवकाश चलते हैं, क्योंकि इसमें अधिकतर जो मेरा संकल्प की जो कोर कमेटी के सदस्य जुड़े हुए हैं वो अधिकतर कर्मचारी लोग हैं, तो सबको शीतकालीन अवकाश में क्या कि समय भी मिलता है, पर्याप्त समय मिल जाता है कार्यक्रम की तैयारी करने को, और हमेशा हमारे कार्यक्रम की अलग थीम रहती है। इस बार है जो हमारा कार्यक्रम वो बेटियों को समर्पित है। इसके अलावा हम बाबा सुंदरदास गोपाल गौशाला में गोस्वामी कक्ष का भी निर्माण करवा रहे हैं, ताकि जो लोग किसी दिवस पर गौ माता को स्वामिनी का जो भोग लगाते हैं वो स्वामिनी का भोग मतलब एक ही बन सके।
यही बन सके पूरा है सामान।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। और
शुरुआत से मैं बात करूँ तो लगभग 2007 से आज तक जितने भी इस संस्था के कार्यक्रम हुए हैं, कहीं ना कहीं महंत संत को बुलाया गया, राजनीति से हटकर इसको रखा गया। आज उपलब्ध का शायद वो सबसे बड़ा कारण रहा होगा।
हाँ जी बिल्कुल, ये एक तरीके से ये इसका सबसे बड़ा मजबूत पक्ष है कि हमने आज तक जितने भी कार्यक्रम किए हैं वो संत महात्मा के सानिध्य में ही किए हैं। किसी भी व्यक्ति को हमने इसमें आगे नहीं रखा। एक आपने बात सुनी होगी कि मिटा दे अपनी हस्ती को अगर मर्तबा कुछ करना चाहे कि दाना खाक में ही मिलके गुले गुलजार होता है। दाना है वो खाक में मिल जाता है, उसका कोई अस्तित्व नहीं रहता, उसकी कोई पहचान नहीं होती है। लेकिन जब वो बड़ा होता है और एक विशाल वृक्ष का रूप धारण करता है, सब लोग उसको जानने लग जाते हैं, सब उसकी गुणों की महिमा जानने लग जाते हैं। तो यही बात इस संस्था पर लागू होती है कि हमारी संस्था का कोई मालिक नहीं है, हम सब लोग साथ में मिलकर काम करते हैं और कोई इसमें किसी भी व्यक्ति को हम इसमें अग्रणी भूमिका में नहीं रखते हैं।
संजय जी, हर बार कहीं ना कहीं हर वर्ष की बात करें तो अलग अलग रूपों में सहयोग किया गया। इस बार आपने कूपन ऐसी योजनाएँ लेकर आए हैं जो साल भर जिनको आपने शामिल इस साढ़े तीन सौ बच्चियों को किया है, वो साल भर उसका फ़ायदा ले पाएँगे। जैसे ज़रूरती सामान की बात करें, जैसे नोटबुक हो, स्टेशनरी का सामान हो, जो भी उसको चाहिए उस कूपन के माध्यम से। थोड़ा सा इस कूपन के बारे में बताइए, जो एक वर्ष 2024 का आपने लक्ष्य रखा है उसके बारे में।
इस बार जो हमने बेटियों को सम्मानित करने का जो लक्ष्य रखा है, इसमें हमने ये कूपन का जो कॉन्सेप्ट है वो इसलिए रखा है कि हर एक बेटी को अलग अलग ज़रूरत होगी। किसी बेटी को बैग चाहिए, किसी को स्टेशनरी का कोई सामान चाहिए, किसी को हो सकता है कि बोर्ड परीक्षा के लिए फ़ीस जमा करवानी हो। तो इसका फिर एक सर्वसम्मति से एक फैसला लिया गया कि क्यों ना बेटियों को एक कूपन दिया जाए, एक निश्चित राशि का कूपन दिया जाए और उस कूपन के माध्यम से वो अपने साल में जितनी भी उसकी जो ज़रूरत है, अध्ययन से जुड़ी हुई उसकी जो भी ज़रूरतें हैं वो अपनी पूरी कर सके। इसके लिए इस बार कूपन सिस्टम रखा गया है। वो एक तरीके से आप कह सकते हो कि वो इस संस्था का एक एटीएम कार्ड होगा जिसको वो पूरे वर्ष खर्च कर सकती है। उसकी वैलिडिटी एक साल रखी गई है।
तो कहाँ ये प्रोग्राम इकतीस दिसंबर को आयोजित हो रहा है, थोड़ा सा समय के बारे में को लोग कैसे जुड़ सकते हैं संस्था से, थोड़ा सा वो भी बता दीजिए।
देखो, संस्था से जुड़ने का जो तरीका है वो बहुत ही सीधा सा है। इसमें हमने इसका क्या सोशल मीडिया पर भी अकाउंट बना रखा है और इसमें हमने एक रुपया एक व्यक्ति का निश्चित कर रखा है। कोई भी व्यक्ति है वो एक रुपया प्रतिदिन का जमा करवाए और वो इसका सदस्य बन सकता है। साथ में ही हमने इसमें एक ये बात भी लागू कर रखी है कि एक रुपये के साथ में वो एक बुराई छोड़ने का भी संकल्प ले।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अभी ये प्रोग्राम अपने इकतीस दिसंबर को बाबा सुंदरदास गोपाल गौशाला जाखल में कर रहे हैं और इसका जो समय है वो सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट का अपन ने रखा है। और इस बार जो अपने कार्यक्रम के जो मुख्य अतिथि हैं वो संत माधवदास जी महाराज हैं, वो इस बार इस कार्यक्रम में पधारेंगे, उन्हीं के सानिध्य में इस ये कार्यक्रम अपन आयोजित करेंगे।
2007 से लगातार सेवा का भाव चलता आ रहा है। अब इस बार प्रोग्राम इकतीस तारीख को कर रहे हैं। साढ़े तीन सौ बच्चों को निर्धारित किया जाए जो पूरी साल तक जिन्हें ज़रूरत है वो उस कूपन के माध्यम से उसको चीज़ को ले सकती हैं। कहते हैं कि एक एक रुपया किसी एक व्यक्ति के लिए तो भारी नहीं होता, लेकिन जब किसी की सहायता हो जाती है उसके लिए बहुत बड़ी चीज़ है वो।
क्या होता है कि जो छोटी सी चीज़ होती है ना, वो बहुत बड़े चीज़ को भी छुपा देती है। तो कण कण से मन मन होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसी सिद्धांत को रखते हुए और इनकी ये जो संस्था है वो 17 साल चल रही है, तो इसके हिसाब से जैसे इन्होंने एक रुपये से किया था तो आप उसको 20 लाख रुपए बोल रहे हैं, तो 20 लाख रुपए एक टाइम में तो कोई आदमी नहीं दे सकता।
नहीं दे सकता।
और ये 20 लाख वाले शायद हो सकता है कालांतर के अंदर मैं ये समझता हूँ 2 करोड़ भी जा सकते हैं, क्योंकि इससे अच्छा भी आज जैसे साढ़े छः सौ हैं और ऐसे जगदीश जी भाई साहब ने कहा कि ये स्कीम अगर लोगों को सुनते सुनते और भारत में चली जाए तो ये मतलब खरबों रुपए में क्या बहुत बड़ी ये राशि बन सकती है।
महाराज जी से इन्होंने प्रेरणा ली, दो से शुरुआत की, आज वो छह सौ से अधिक का कारोबार बनता गया।
हाँ, तो इसी हिसाब से ये कारोबार जुड़ता चला जाए ना तो ये बहुत बड़ा वैसे वट वृक्ष भी क्या ये बहुत बड़ा साधन में जैसी इसकी कोई कल्पना नहीं करे ना, मतलब उतना ये हमारा बढ़ सकता है। और ये हिसाब से लोगों को एक प्रेरणा ही मिलती है। सबसे बड़ी बात तो लोगों को हर चीज़ देखने के लिए भाई ये अच्छा एक रुपये जिन्होंने बोला कि एक चाय की सिप है ना, वो एक चाय की सिप को छोड़ने के हिसाब से प्रेरणा मिलने से वो लोगों को इसके हिसाब से समझता है भाई इसमें कितना बड़ा कुछ ऐसा हो सकता है। और ये बनते बनते और ये लोगों के इसमें उसमें दूसरी बात इसमें स्वास्थ्य का लाभ भी मिलता है कि इसके होने से लोग बोलेंगे बुराई छोड़ने में भी है। या दूसरी बात इसको लोगों के हिसाब से प्रेरणादायक होने से जैसे आज साढ़े छः सौ है, दूसरे में इसमें ज़्यादा भी हो जाएंगे। और ये इन लोगों से अब की बात ये बच्चों का है, दूसरी बार और कोई दूसरा प्रोग्राम भी इसमें बढ़ते जाएगा तो लोगों में इसमें मोटिवेशन आता है और मोटिवेशन आने से लोगों को एक प्रेरणा मिलती है और हर आसपास के गांव में भी अच्छी इसकी वो साथ जाती है भाई लोगों में एक अच्छा सा प्रोग्राम है और इसमें ऐसी बात है।
2007 से इस अभियान की शुरुआत की गई। एक व्यक्ति एक दिन एक रुपया के हिसाब से ये शुरुआत ही। आज 600 से अधिक लोग जुड़े हैं। बहुत से परिवारों के 300 से अधिक परिवारों की सहायता है वो भी हो रही है। लगातार इससे लोग जुड़ते गए और ये मन में भी रहा कि मैं सेवा करूं और वास्तव में जिसको ज़रूरत है उस तक ये राशि वो पहुंच सके। विभिन्न माध्यमों से के साथ साल भर में उसकी सहायता वो की जाती। इसी बार 2023-24 का लक्ष्य इन्होंने रखा, इस संस्था ने यह लक्ष्य रखा कि ज़रूरतमंद जो भी बच्चियाँ जो पढ़ रही हैं उनको एक कार्ड कूपन दिया गया जिसमें वो पर साल भर है उससे खरीदारी कर सकते हैं। जिनको सामान की ज़रूरत हो, चाहे एजुकेशन संबंधित किसी भी सामान की ज़रूरत हो, उसको उस कार्ड के माध्यम से एक दुकान निर्धारित की गई गाँव के, वहाँ से वो ले सकते हैं।
एक तो जो इकतीस दिसंबर को जो बेटियों के सम्मान में जो कार्यक्रम होने जा रहा है, उसके पीछे सबसे बड़ा योगदान तो जो डॉक्टर दुष्यंत शेखावत है यूएसए में, उसका है। आ, उसकी क्या है कि कई दिनों से इच्छा थी। वैसे शुरुआत से ही जो है मेरा संकल्प का मेंबर है, तो पहले तो सिर्फ जो है तीन सौ पैंसठ रुपये साल के आते थे, लेकिन वो इस प्रकार से बच्चियों के बारे में जो है ना हमेशा से मैंने महसूस किया उसके दिल में दर्द है कि जो पढ़ने वाली बच्चियां हैं और जो आ, किसी आर्थिक अभाव के कारण से अगर वो शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाती है तो मैं उसके लिए कुछ करूं। तो मेरी उससे चर्चा होती रहती है, तो मैंने उसको अब की बार ये कंसेप्ट बताया अब की बार मेरा संकल्प जो है वो कुछ बेटियों के लिए करना चाहता है और हमारा ये है कि वो ज़रूरत के अनुसार सामान खरीद सके। और एक कूपन वाला सिस्टम तो उसने तुरंत जो है एक्सेप्ट किया और बोला कि कितनी राशि खर्च हो जाएगी, तो मैंने कहा लगभग 300 बच्चियाँ क्रॉस कर जाएंगी, तो एवरेज हम देखें मान लो तो हज़ार रुपये के हिसाब से मान लो कम ज़्यादा करके, तो मैंने कहा ढाई लाख तो कम से कम खर्च होंगे। तो उन्होंने तुरंत इस बात को एक्सेप्ट किया कि ढाई लाख रुपए खर्च होंगे, तो ये अब की बार जो है ये मेरी तरफ से है। अच्छा, अब ये और देखिए आप कि ये सिस्टम ऐसा तैयार हो गया है, मैं आपको बताऊं आपको कूपन और उसके बाद में जो हमने एक दुकान अधिकृत कर दी है, हमारा मनोज जो स्टेशनरी की दुकान उसके पास में और जनरल स्टोर की, तो एक सिस्टम डेवलप कर दिया है कि अन्य भामाशाह भी आए ना, वो ये कहे कि मैं जो विशेष श्रेणी वाली बच्चियां हैं, विशेष श्रेणी वाली बच्चियां कौन सी हैं इनमें देखिए आप कि एक तो उनके प्रकृति प्रकृति प्रदत्त अभाव है। प्रकृति प्रदत्त अभाव का मतलब है कि माता पिता या भाई तीनों में से यदि कोई नहीं है, एक तो वो है, है ना, या फिर शारीरिक रूप से विकलांगता है वो है, है ना। तो वो बच्चियां ऐसे हमने कुछ बच्चे भी लिए हैं, लड़के भी लिए हैं जो अनाथ या दिव्यांग की श्रेणी में आते हैं, वो विशेष श्रेणी में है। तो ये विशेष श्रेणी वाले जो बच्चे हैं ना, उनको क्या है कि ऊपर वाली श्रेणी में होंगे, उनको हज़ार रुपये जो है का कूपन, हाँ कूपन मिलेगा, है ना, तो वो अपने ज़रूरत का सामान खरीद सकेंगे। अब मान लो कोई भामाशाह ये कहता है कि विशेष श्रेणी वाली बच्चियों को मेरी तरफ से दो दो सौ रुपये, और मान लो वो संख्या है वो सौ है, है ना, तो कितने दस हज़ार रुपये हो गए ना सौ के, तो वो दस हज़ार रुपये देंगे तो हम उनके जो है ना अकाउंट में वहाँ पे वो बाकायदा उसमें जमा हो जाएंगे, वो समझेंगे, हाँ हाँ उसके लेजर में जमा हो जाएंगे, कूपन में जमा हो जाएंगे।
उस कूपन में जमा।
तो एक एक अनूठी स्कीम है। जैसे ये ए, ए, प्रतिदिन एक रुपया वाली जो अनूठी स्कीम थी ना, इसको लोग जो है ना तीन सौ पैंसठ वाली योजना के नाम से पुकारने लगे, तीन सौ पैंसठ वाली योजना समझे कि नहीं। तो वैसे ही जो है ना ये कूपन वाली योजना भी जो है ना आपकी बार से जो है ना एक चर्चित हो जाएगी, एक बात। दूसरी बात ये है कि हमारा इस जो मेरा संकल्प जो संस्था है उसके बारे में एक संदेश तो हम ये देना चाहते हैं और बार बार दे भी रहे हैं हम कि जिस प्रकार से हमने क्या है कि इसमें जो सदस्य हैं देने वाले वो तो कहीं का भी हो सकता है, लेकिन हम जो मदद करते हैं वो हमारे गाँव की ही लोगों की करते हैं। उसका कारण है कि फिर वो व्यवस्था हो नहीं पाती है, जैसे कोई दूसरे गाँव से व्यवस्था हो नहीं पाती है वो, तो हम ये कहते हैं कि दूसरे गाँव वालों की कि हमारी संस्था से आप जो है सीख करके और आप अपने गाँव में भी इस प्रकार से शुरू कीजिए हम, है ना।
गाँव में भी डेवलप बिल्कुल।
हम तो मैंने तो देश का उदाहरण दे रहा हूँ। तो ये तो है इस संस्था के बारे में। अब मैं जो है आमजन से आपके माध्यम से नवलगढ़ एक्सप्रेस जो चैनल है इनका मैं हार्दिक धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि आज इन्होंने आकर के और मेरा संकल्प संस्था के लिए जो है अपना समय दिया और डिटेल से है अपने चैनल पे इसका विवरण प्रस्तुत करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
और मैं आपके माध्यम से आम जन से ये अपील करता हूँ कि इकतीस दिसंबर को मेरा संकल्प का बेटियों के सम्मान के लिए जो होने वाला कार्यक्रम है उसमें उपस्थित रह करके और हमारा मनोबल बढ़ाएं और हमारी संस्था से जुड़ें। हमारी संस्था का जो है सर्वे भवन्तु सुखिनः है, समझे कि
थोड़ा सा जगह के बारे में बताइए कहाँ ये प्रोग्राम है?
ये ये जो है हमारे गांव की जो गौशाला है और आजकल तो जो है क्या नाम है बाईपास की वजह से जो है ना कोई ये छुपा हुआ स्थान नहीं है, खूब चर्चित है। पिछले गौशाला में बहुत सारे कार्यक्रम हुए हैं और हम आपसे अपेक्षा करते हैं कि आगे आप हमारी गौशाला पे भी एक अपना जो है ना वीडियो बनाओ। तो ये हमारे जाखल जो बाईपास है उस पर ये गौशाला स्थित है और गौशाला के कैंपस में प्रांगण में ही जो है मंदिर के पास में ये कार्यक्रम होगा।
नववर्ष पर इकतीस दिसंबर को यह कार्यक्रम है वो इसी गौशाला में आयोजित, जाखल की गौशाला में आयोजित हो रहा है। हमारे नवलगढ़ एक्सप्रेस के माध्यम से उस अभियान को हम आगे लेने की शुरुआत है वो करेंगे। इस पूरे कार्यक्रम को आप इकतीस दिसंबर को हमारे चैनल पे वह बिल्कुल लाइव देख पाएंगे, क्योंकि आज हमने जैसे चर्चा करी लगभग हमें तीन या चार घंटे हो गए, हमने बहुत सी चीज़ें इसके बारे में परखने की भी कोशिश करी। ऐसे कहीं ना कहीं प्रेरणा के रूप में हमें भी इसे आगे लेकर है वो चलने चाहिए। लगातार इसे लोग जुड़ भी रहे हैं और ख़ासतौर से बात करें जिनको ज़रूरत है उनकी वो सहायता है वो पहुँच पा रही है। आप देख रहे थे नवलगढ़ एक्सप्रेस के फेसबुक और यूट्यूब चैनल के माध्यम से।